च्रेंडिगड में आए दिन चोरों के होसले बुलंद नजर आ रही हैं और चोर बेखाफ होकर चोरी की वारदातों को अंजाम दे रही हैं बता दें कि च्रेंडिगड के सेक्टर 36 और सेक्टर 37 की दो दुकानों में चोरी का मामला स्ताम्या है मोबाइल की दुकानों के शटर तोड़कर चोरों ने 4 लाक रुपे नगदी और 35 लाक रुपे के महंगे मोबाइलों को चोरी कर लिया कई मोबाइल दुकान में रिपेर करने के लिए आये हुए थे। चोरों ने पहली चोरी सेक्टर 37 में 12 बचकर 16 मिनट पर की। वही 19 मिनट बाद 4 लाक रुपे के मोबाइल चोरी करने के बाद चोरों ने करीब एक घंटे के बाद सेक्टर 36 में मुबाइल की दुकान का श्टर तोड़कर 44 लाक रुपे नगदी और 38 लाक रुपे के मुबाइल वा अन असेसरीस चोरी कर ली दोनों चोरी की घटनाओं में आरोपी CCTV कैमरे में कैद हो गए आरोपी ने चोहरे पर मास्क और सिर पर कपड़ा बांध रखा था दोनों चोरी की घटनाओं को इन ही चार चोरों ने अन्जाम दिया है दोनों मामलों में संबंधित थाना पुलिस ने अग्यात आरोपी को खिलाफ मामला दर्च कर जाच शुरू कर दी है वहीं सूचना मिलने के बाद मौके पर अपना अधुशाखा, ऑपरेशन सेल, डॉक स्पॉर्ट और फोरंसिक टीम पहुंचे जिसके बाद पुलिस ने मामले में जाच कारवाई तेज करती है बहरहाल अब देखना ये होगा कि इस मामले में पुलिस आरोपियों को कब तक गिरफतार कर पाती है पंच्छाख केसु टीवी के लिए चंडिगर से कुल्दीप कुमार की रिपूर्ट पंच्छाउ